दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं urmilesh. AajKiBaat में आज का सीधा सवाल, क्या जनता दल यू के शीर्ष नेता और बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar और भाजपा, bhartiya janta party दोनों एक दूसरे से अब ऊब चुके हैं? कोई नहीं बता सकता कि भाजपा जनता दल यू गठबंधन बना रहेगा या निकट भविष्य में टूट जाएगा। पर बिहार और बिहार के बाहर आज अनेक लोग मिल जाएंगे जो बताएंगे कि किस तरह दोनों दलों के बीच दीवार दिख रही है और ये दीवार लगातार चौड़ी हो रही है। तो इस सवाल इस बात का है कि ये दीवार जो पैदा हुई है, ये दरार जो बढ़ करके बहुत बड़ी हो गई है, क्या ये भरेगी या निर्णायक टूट का ऐलान का कारण बनेगी? आज हम इसी सवाल का जवाब खोजने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, nitish kumar और bhartiya janta party के रिश्तों को लेकर तरह-तरह की व्याख्याएं होती रही हैं। कुछ समय पहले पूर्व केंद्रीय मंत्री और जनता दल यू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपीएन सिंह, जो राजनीति में nitish kumar की उंगली पकड़कर दाखिल हुए और बड़े नेता बन गए ब्यूरोक्रेट से, इन दोनों पार्टियों में आरसीपीएन सिंह को लेकर तनातनी रही। अंत में सर्वशक्तिमान bhartiya janta party को झुकना पड़ा और आरसीपीएन सिंह को केंद्रीय मंत्रिमंडल से ही नहीं, संसद से भी बाहर का रास्ता देखना पड़ा। जनता दल यू ने अपने कोटे से उन्हें राज्यसभा का फिर से उम्मीदवार नहीं बनाया और फिर पार्टी से बाहर भी कर दिया। bhartiya janta party उन्हें मंत्री बनाए रखना चाहती थी, पर बिहार की सत्ता में भागीदारी और नीतीश से अपनी राजनीतिक रिश्तेदारी बनाए रखने के लिए उसे आर, आरपीएन सिंह का मोह छोड़ना पड़ा। भाजपा ने सोचा था कि दूसरी पार्टियों की तरह वह जनता दल यू पर भी दबाव डालकर आरसीपीएन सिंह जैसे अपने करीबी हो चुके नेता को मंत्री पद पर बरकरार रख सकेगी, पर नीतीश खेल को पहले ही समझ गए थे। वह आस्तीन का सांप नहीं पालना चाहते थे। इसके बाद अग्निपथ, अग्निवीर जैसी योजना को लेकर बिहार में युवाओं के आक्रोश पर भी दोनों पार्टियों के बीच गहरे मतभेद उभर कर सामने आए। छात्र युवाओं ने आंदोलन को bhartiya janta party और उसके नेताओं के कुछ दफ्तरों के खिलाफ केंद्रित कर दिया। हालांकि ये गलत था। मेरा मानना है कि किसी भी दल या नेता के खिलाफ उसको केंद्रित नहीं होना चाहिए था, लेकिन कई जगह हमले हुए, जो गलत बात है। लेकिन उनकी जो नाराजगी थी bhartiya janta party से थी, उसके नेताओं से थी, और इस तरह नेताओं के प्रतिष्ठानों के समक्ष विरोध प्रदर्शन किए गए। कुछ एक जगहों पर भी तोड़फोड़ हुई। इसे लेकर bhartiya janta party ने nitish kumar और सरकार के रवैये पर असंतोष जाहिर किया। स्वयं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल के बयानों में इस असंतोष की अभिव्यक्ति हुई। जवाब में जनता दल यू के अध्यक्ष ललन सिंह और प्रवक्ता उपेंद्र कुशवाहा ने भाजपा के रवैये को सर्वथा अनुचित घोषित किया और कहा कि छात्रों की शिकायतों को संबोधित करना चाहिए केंद्र सरकार को, न कि आपस में खटपट करनी चाहिए। उन्होंने भाजपा से अनुरोध किया कि इस योजना पर पुनर्विचार किया जाए, सोचा जाए। दोस्तों, हाल ही में एक अन्य मुद्दे पर दोनों दलों के रुख में अंतर देखा जा रहा है और वह है फुलवारी शरीफ का कथित आतंकी खुलासा कांड। BJP सरकार, अभी सरकार में बैठी BJP यानी घटक दो दो उप मुख्यमंत्री हैं और इसके अलावा ब्यूरोक्रेट्स का एक छोटा हिस्सा स्थानीय स्तर पर, खासकर पुलिस जो पुलिस है उसमें ये कहते पाया गया कि ये पीएफआई या ऐसे ही किसी कट्टरपंथी मुस्लिम संगठन से जुड़े लोगों का कोई बड़ा खेल है, आतंकी खेल। और कुछ लोगों को फुलवारी शरीफ में पकड़ा गया। फुलवारी शरीफ की ख्याति दोस्तों इमरते शरिया नामक सूफी संतों की सरजमी को लेकर है। यहां उनका मुख्यालय है जहां हर तरह के लोग जाते रहे हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हर तरह के लोग। लेकिन उसी फुलवारी शरीफ में अब कट्टरपंथी मुस्लिम संगठनों की सक्रियता का मॉड्यूल खोजा जा रहा है और इसको लेकर शोर मच रहा है। हम नहीं जानते कि सच क्या है, लेकिन इस घटना पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और पटना के एसएसपी ने संवाददाताओं के एक सवाल के जवाब में कहा कि जो लोग पकड़े गए हैं उन्होंने बताया कि वे मुस्लिम लोगों को कराटे आदि सिखाते थे, व्यायाम इत्यादि कराते हैं और जो काम RSS करता है उसी तरह का काम ये कर रहे हैं, ऐसा एसएसपी ने बयान में कहा। इस पर पूरी भाजपा भड़क गई और एसएसपी साहब को बर्खास्त करने से लेकर पद से हटाकर जांच कराने की मांग होने लगी। सभा जुलूस भी निकाले गए, पर एसएसपी अभी तक बने हुए हैं। राज्य सरकार के दो दो उप मुख्यमंत्री और भाजपा के तमाम नेता ये मांग कर चुके हैं कि एसएसपी को जाना चाहिए, एसएसपी नहीं गए।
और मैं समझता हूं कि ये अजीब एक स्थिति पैदा हुई जब सरकार का एक हिस्सा एसएसपी को भगाना चाहता है, लेकिन सरकार ने ऑफिशियली कोई अभी स्टैंड या फैसला नहीं किया है। संजोगवश एसएसपी स्वयं भी एक अल्प अल्पसंख्यक सिख समुदाय से आते हैं, जिनके खिलाफ कार्रवाई की बात BJP कर रही है। तो दोस्तों, इस तरह से आ, मैं समझता हूं कि महीना बीत जाने के बावजूद भी इस पर कुछ नहीं हुआ। इस मामले में राष्ट्रीय जनता दल, सीपीआईएमएल जो वहां की है, जिसके विधायक भी हैं कई कई अन्य दलों ने भी एसएसपी का बचाव भी किया और nitish kumar से कहा कि उनको डिफेंड करना चाहिए ऐसे अफसरों को, कोई गलत बात उन्होंने नहीं कही है। इस तरह की बात भी इन दलों ने कही। दोस्तों, पिछले दिनों एक ऐसा वाकया हुआ जब सत्ताधारी दल यानी जनता दल यू ने, जिसका अपना मुख्यमंत्री है, उसे विधानसभा के सत्र के दौरान सदन की बैठक का बहिष्कार करना पड़ा। किसी भी राज्य में मैं समझता हूं कि ऐसी ये पहली बार देखा सुना गया। जनता दल यू ने यह कदम भाजपा के रवैये, खासकर विधानसभा के जो स्पीकर साहब हैं, उनके रुख के प्रति अपनी नाराजगी जताने के लिए किया। स्पीकर विजय कुमार सिन्हा जी भारतीय जनता पार्टी के कोटे से आते हैं, यानी भाजपा खेमे से हैं, और पिछले कुछ समय से वो कुछ न कुछ ऐसा कर देते हैं कि मुख्यमंत्री nitish kumar और उनकी पार्टी को काफी झुंझलाहट होती है। दोनों गठबंधन सहयोगियों के बीच पहला पहले ऐसा होता नहीं था। क्यों? क्योंकि मुख्यमंत्री के साथ स्पीकर हमेशा जनता दल यू का ही अक्सर होता था। लेकिन पिछले चुनाव में चूंकि भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले जदयू को कम सीटें मिली, भाजपा बड़ी पार्टी बन गई, तो ऐसा पहली बार हुआ कि स्पीकर BJP का चुना गया। माना जाता है कि वो भी भाजपा की चुनावी एक चाल थी उस चुनाव में जो जेडीयू को कम सीटें मिली। एनडीए के एक घटक चिराग पासवान की पार्टी को गठबंधन में नहीं रखा गया, लेकिन बिहार में यह बात सबको समझ में आ गई कि पर्दे के पीछे से भाजपा ही पासवान साहब को उकसा रही थी कि वो ज्यादा सीटों पर लड़ें, और पासवान ने उन सीटों पर ही ज्यादा उम्मीदवार दिए जो जनता दल यू के कोटे में जहां उम्मीदवार थे, यानी जनता दल यू के प्रत्याशियों को ही चुनौती दी ज्यादातर सीटों पर चिराग पासवान की पार्टी ने। इनमें कुछ उम्मीदवार तो भारतीय जनता पार्टी से गए हुए थे और उनमें कुछ वापस भी आ गए भाजपा में। इससे nitish kumar के कई जीतते उम्मीदवार हार गए। बताया जाता है कि नीतीश जी इससे बहुत नाराज हुए, पर अपने अंदाज के हिसाब से वो गुस्सा पी गए, गुस्सा पी गए। लेकिन स्पीकर के तौर तरीकों से उनकी नाराजगी लगातार बढ़ती रही है इधर, और एक दिन उनका गुस्सा सार्वजनिक स्तर पर फूट पड़ा। वह भी कहीं और नहीं, सीधे विधानसभा के अंदर, जब उन्होंने स्पीकर को जमकर खींचा, नाम लिए बगैर कई बार संबोधित भी किया। बिल्कुल साफ था कि वो स्पीकर साहब को कह रहे हैं, बताया जाता है कि स्पीकर को दिल्ली भी बुलाया गया। क्या कहा गया, सुना गया, कोई जानता नहीं, क्योंकि स्पीकर एक बहुत बड़ा पद है। पार्टी के बीच क्या उनका संवाद होता है या बड़े लोगों के बीच में, ये कोई नहीं जानेगा। लेकिन कुछ समय बाद उन्हीं स्पीकर महोदय ने जुलाई के दूसरे सप्ताह में nitish kumar को फिर से आहत किया। दोस्तों, विधानसभा के सेनेटेनरी सेलिब्रेशन में जो निमंत्रण कार्ड छपा, उसमें nitish kumar का नाम तक नहीं था। इस कार्यक्रम के समापन समारोह में प्रधानमंत्री modi भी 12 जुलाई को पटना गए थे। तब दोनों नेता यानी modi जी और नीतीश जी, उन दोनों ने एक दूसरे की प्रशंसा की। लेकिन 17 जुलाई को जब गृह मंत्री amitshah ने तिरंगा झंडा अभियान को लेकर मुख्यमंत्रियों की बैठक की तो उसमें सीएम nitish kumar अनुपस्थित रहे। फिर 22 जुलाई को जब प्रधानमंत्री modi ने राष्ट्रपति कोविंद के स्वागत में, यानी उनके विदाई स्वागत में एक तरह से यूँ कहा जाए, उनके विदाई समारोह में एक भोज का आमंत्रण दिया और सभी लोगों को आमंत्रित किया जो बड़े ओहदेदार हैं, nitish kumar जी उसमें भी नहीं गए। यही नहीं दोस्तों, 25 जुलाई को जब राष्ट्रपति, नवनिर्वाचित राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के शपथ ग्रहण का समारोह था, उस वक्त भी nitish kumar जी अनुपस्थित रहे। बताया जाता है कि नीतीश चाहते हैं कि भाजपा अपने चहेते स्पीकर को पद से हटाने पर सहमति दे और दोनों दलों की सहमति से दूसरा कोई स्पीकर चुना जाए, पर भाजपा फिलहाल उसके लिए तैयार नहीं दिखती है। कुछ सूत्रों का कहना है कि अब यह मामला सिर्फ स्पीकर से नाराजगी तक सीमित नहीं रह गया है। nitish kumar को अच्छी तरह मालूम हो चुका है कि भाजपा अन्य सहयोगी दलों की तरह उनके जदयू को भी निगलना चाहती है। जैसे देश के दूसरे प्रांतों में अपने सहयोगी दलों को भाजपा आमतौर पे कुछ समय के बाद निगल जाती रही है, यानी ख़त्म करती रही है, कमजोर करती रही है और स्वयं बड़ी पार्टी बन जाती रही है। असल मसला शायद यही है, Bihar की भावी राजनीति का सिकंदर bhartiya janta party बनेगी या ये जगह nitish kumar को कभी और कभी लालू की पार्टी को मिलेगी, असल सवाल ये रह गया है। दोस्तों, 30-31 जुलाई को अब bhartiya janta party ने पटना में अपना विशाल विशाल सांगठनिक सम्मेलन करने का फैसला किया है। इसमें पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा साहब और गृह मंत्री amitshah जी वहां जा रहे हैं। माना जा रहा था कि इस दरमियान दोनों दलों के आपसी मसलों पर भाजपा के शीर्ष नेताओं यानी नड्डा साहब और शाह साहब, इनकी nitish kumar जी के बीच में शिखर वार्ता जैसा कोई सत्र चलेगा। पर दुर्भाग्यवश nitish kumar कोरोना संक्रमित होकर 26 जुलाई से ही तन्हाई यानी क्वारंटीन में है। इस तरह दोनों सहयोगी दलों के शीर्ष नेतृत्व के बीच कोई संवाद इस बार भी शायद नहीं हो पाएगा। देखना होगा कि bhartiya janta party के नेता पटना के अपने कार्यक्रम में क्या क्या फैसले करते हैं और किस तरह की बयानबाजी होती है और जनता दल यू उस पर क्या प्रतिक्रिया देता है। दोस्तों, बहुत दिलचस्प सियासत का सीन है इस समय बिहार में। बिहार में ये सियासत की जो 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 जद्दोजहद है वो क्या क्या गुल खिलाएगी, ये मैं समझता हूं कि राष्ट्रीय राजनीति के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। तो दोस्तों, आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।